राच्छी से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकेन पे क्लिक कीजिए अरुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिएは नग्या है नग्या है झाल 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 पाकिस्तानी इंटेलिजन्स एजन्सी और हिंदुस्तानी पॉलिटिशन्स के बीच का सबसे बड़ा डील में कर असर ब्रिगेडियर शर्मा करप्ट एज हेल लेकिन हमार पास कोई प्रूफ नी है सर समर सेंग यस सर पावर ब्रोकर आजकल की सारी डिल्स यही क्रैक करता है राउफ के साथ काफी देखा गया है सर इसे स्क्वाश खेलते गए तुम कहना क्या चादे ब्रिगेडिया शर कश्मीर में लश्कर की हल्चल काफी पड़ गई है एलेक्शन्स आने वाले हमें जल से जल्द यह पता लगाना चाहिए किसमें होने के वाला आए then do what you have. What are you waiting for? We have 103 agents in the valley. Have your pick. Sir, I need someone from outside. Vikram Sabrava. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! 18 years later, Kashmir law came. Everything came from you. I remember, in 1989, Julus, Sardos, Tahangamu, Haftokarvi, and people's minds, there was no doubt, there was a greater freedom of freedom. और इसी दोरान मीर वहिस कश्मीर का खतल हुआ एक लंबी जंग का एलान हो चुका था अब क्या चाहते है अजादी का मतलब क्या इन हिंदुतानी फौर्ट के करिंदों में सर्यान मौली साथ का खतल किया है काफिरों जालिवों कश्मीर हमारा मक्सद है सिक्रीटी फौर्सेस को फिरन पहने सब कश्मीरी एक जैसे लग रहे सरी लेहारा है जेन होको लुष्मन, हर समय, हर जना, हर स हर्णप जाह, हर गाल हर करन में है कशेंisen दून लग एन संदना होएTo इप रहे आप लुन कोहिष्ण करी नीस ना? को इशार रखाँ ! यह कर दे! चाहे लो कुछा हुड़ागा!! यह लिए अटेचाहरा हुड़ा?! यह लिए लेने चाहरा!! अटो पाटो लखाँ!! मौन इसी ईंटोरगेशन है जर्श एफिरे चोड़ देगे!! आप्रभ याधे रहे हैं आए इस उखांगे मेरी अरे आप नदी कहें मेरी आपिस्कोटेजे आपटेजे यह आप जोटेजे से रूस की हार ने कश्मीरियों के होसले बुलंद कर दिये अब पुलिस पर कांगड़ी और पत्थर फैंकने के दिन गए बच्चों जिस तरह से तुमने कुरान की आयतें याद की है उसी शिद्दत के साथ पाकिस्तान में जाकर ट्रेनिंग करना जब कभी आराम करने का दिल करें तो यहां तुम लोगों की माओं के साथ तुम लोगों की बेहनों के साथ जो ज्याती हुई है उसे याद रखना इन्शाल्ला हम ये जंग ज़रूर जीत के रहेंगे अगले जुम्मे बिंडी में अगला तुमा बिंडी में हालत इतनी खराब हुई कि कश्मीरी पंड़तों को अपना सब कुछ छोड़कर कश्मी से निकलने पर बन्बूर किया गया कि किसी ने उन्हें रोकनी की कोशिश नहीं कि और कश्मीरियत को हमेशा के लिए दाग मन गया हवा बदल चुकी थी जो कौम चाकू छूरी चलाना भी नहीं जानती थी अब आटोमेटिक बंदूक उनके लिए खिलोना बन लिया थी हर नौजवान शहीद बनना चाता था कश्मीरियों के पूरा यकीन था कि चंद दिनों में आजाद कश्मीर का छंडा है श्री नगर के सेकरेटेरियेट पर लह रहेएगा कि ऐन उनके मुड़ हैं दिन देखी नग्या म कहत prosperा है यहां का मौसम और माहौल कभी वदर सकता वेलकम दो कश्मीर, दो मोस्ट टेंजरोस प्लेस प्लेस इं दे वर्ल्ड दो मोस्ट बीटिफुल से इस अपरेशन को क्रेक करने के लिए तुम्हें एक नई आइडेंटिटी लेनी होगी दुल जहांगी यह नाम तुम्हारे सामने बहुत सारे दर्वाजे कुट देगा बनी इस नौट प्रॉब्लम जितना चाहोगे इन गुलेगा इस इस अहाईली कॉंपिदेंशल मिशन खत्रा कहीं से भी किसी से भी हो सकता है अधरा साल में कुछ नहीं बत्ला है वही नफरत वही आग गॉड मेंड हैविन मैंन क्रीडेट है इस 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 तोरी अव कश्मीर अगर सारा कश्मीर कबरिस्तान बन जाए तब भी जमीन से एक ही आवाज उठेगा हालाई! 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 हम कश्मीरियों का खून कोई जहलम का पानी नहीं जिसकी इंदुस्तान की नजर में कोई कीमत नहीं है आज जी के दिन मौलवी साब शहीद हुए थी कल को हो सकता है मैं भी मारा जाओं लेकिन ये जिहाद अब खत्म नहीं होगा बिछले ठारा सालों से हम ये जंग लड़ रहे हैं और तब तक लड़ते रहेंगे जब तक कि हमें आजादी नहीं मिल जाती नारा ये तक्बीर ये तेहास गवा है जब जब माता खीर भवानी के पानी का रंग काला हुआ है तब तब कश्मीर में कोई कायामत आई है इतनी तबाही तो हो गई मा अब और क्या बचा है चार चिनार का मैसेज है रहना बारी चौक बहुत परिशान करके रखा एंट सी आरपेक को आइडी दीखा काहां से आ रहा है कहां जा रहा है देखाना साब बोला था ना मैने हमारे घर में आकर पोच्छते हैं कि कि इधर जा रहा है तब पड़ मत मारो साब पड़ नहीं मारो भाह निकल पाहर निकाल ज़र बाहर निकाल गोली मारता हूं तेरको गोली मार दो ना रोज-रोज मार खाने से तो अच्छा है कि एक पर गोली मार दें आप बहुत बोलता है तुछ अरे छोड़ाना सब एक मिनित पर बीच में मत बोलना परना दोनों को यहाई ही ठोक दोगा और लिकवा मफर इति देचा चार को आहागां इस ब्लास्ट की वज़ा से situation काफी tense हो गई है और काश्मीर पर पूरे दुनिया के मीडिया की नज़र है हमारी तरफ से यानि Department of JNK Affairs की तरफ से एक प्रेस नोट रिलीज करो कि हम इस ब्लास्ट की हाजी पर हुए हमले की निंदा करते हैं और लोगों को यकीन दिलवाते हैं कि इस बार election peaceful होगा कोई प्राबलम नहीं होने वाली और हर बार की तरह इस बार भी सरकार हम ही बनाएंगे PKF के लीडर हाजी सयद शहा पर हुए आत्मघाती हमले में उनके पार्टी लीडर शब्दी अनी नोट और उनके ड्राइवर की मौत हो गई हाजी सयद शहा ने कश्मीरी आवाम से दर्खवास्त की है कि वो अपने उस्से को काबू में रखे सर इस हमले में आपके पार्टी लीडर शब्दी लोन की मौत हो गई आप किसको जिम्मिदार मानते हैं कश्मीर के दुश्मनों को जो नहीं चाहते कि कश्मीराजाद हो लेकिन अफसोस की बात ही है कि आज मेरा एक और अजीज मैंने खो दिया क्या नाम बताया आपने सर 17 हमले 18 साल में और इस सब से आप बच निकले वो इंसिडेंस और आप मुझे एक्स्पेंग दिस सर सर जब आप जैसे लीडर पर ब्लास्ट हो सकता है तो क्या लगता है आपको आम आदमी के लिए कश्मीर जैसी जगा कितनी सुरक्षे थे सर बेतर होगा अगर यह सवाल आप आवाम से पूछें कि किस तरह 7 लाख यह जानते हैं ने यह परफेस यह महिने का था जब मैंने बंद कर दिया गया था अपनी मा के साथ लेकिन यह यह चालों से कितनी औरतों ने अपने मर्दों को नहीं देखा, आपका मीडिया ये बात हिंदुस्तान के लोगों को क्यों नहीं बताता, मिस्टा राइना? No, you answer me this. क्या बात है इतने साल बात पीर वापा की याद कैसे आगई? मिलने की इच्छा हुई इसलिए चलाया, तुम इंटलिजन्स के लोग हमेशा दूसरों को थोड़ा कम इंटलिजन्स समझते हो, इसलिए शायद दुनिया में इतनी दहशत है, यहाँ हर आदमी एक मकसद से आता है, मैं एक मिशन पे आया हूँ, कश्मीर फिर जननने वाला है, इसमें कौन से नहीं बात है, आटरा साल से तुरुज हो रहा है, यहाँ कुछ बड़ा होने वाला है, 89 से भी बड़ा, मैं तुम्हारे कैसे मदद कर सकता हूँ, ब्लास्ट के बारे में जानना चाहता हूँ, बारूफ, दर्वाज़ा खुलिए, एक जरूरी खबर देने है, एक नट, वाजी बाबा पे हमला किस नहीं किया था, मुझे कज पता, जिसने किया था उस्टे पोच, अटरी बार किसका था, नहीं बता सकता, घबीश, नहीं बता सकता, तुझ भी नहीं सकता, तर्माजा खोल, आरूफ तर्माजा खोल मेरा काम बड़पाल में सबरीना के घर पे तमान देना था इस विज़ा तक कुछ नहीं पता रेडियो और चेक पोस्त, एक लेड़ की बुरके में कडलना हटा की तरफ खाग रही है खर्माजा, सक्क्राव तर्माजा देर साथ रही है थे सकतो का है वो औराए्टा ईतिसी घ्सार्ग को सबद JK!!! सुपए उनक fij एडिस loves एडिस तो भाधिस लाधिस वहाच। को रहा तू? मसीह, तुम्हारी जान जो पचाई तुम्हें ने मारूफ को क्यों मारा? तुम्हें उस्से मतलब नाम क्या है तुम्हारा? गुल जांगीर तुम्हें काया है बाइजान, खाना तेयरे? आता हूँ बाप को फोज ने बारा और भाई को मिलिटन्स ने और फिर भी जनाब आजादी के खुआप देख रहे हैं हम क्या चाहते हैं? किसी के आजाद कश्मीर लिखने या बोलने से आजादी नहीं मिल जाती जनाब बिना तुम्हे वहां नहीं जाना चाहिए था बादिमस कोड या परवेज को साथ ले जाती जोश में होश खो बैठती है यह हम बात कर रहे हैं तुम्हें बीच में बोलने की जरूरत नहीं है परवेज बाबा लेकिन इस मुहीम में मैं बहुत से अजीज खो चुका हूँ तुम्हें नहीं होना चाहता पीटी अपने वालिद की तरहां एक अजीम लीडर बनो बागी कामों के लिए पुलिस है जी बाबा आएंदा ख्याल दुखना असलाम वालेकुम बाजी वालेकुम असलाम क्या हाल है? ठीक जो बाजी बतमालू में सबीरना के घर का पता चल गया है मारूफ ने असला वहीं दिया था पातिमा स्कोट को तेयार करो जुम्हे की नमाज वही पढ़ेंगे जी और पता करो ये कुल जहांगीर कौन है सुनाये तुम आर्मी की वर्दी बनाते हो देखे जनाब आर्मी जवानों को रद्दी देती ये वर्दी नहीं अगर जवान अपने पैसे खर्च करते अच्छी वर्दी सिलाना चाहे तो इसमें किसी को क्या एतराज हो सकता है अगर मिलिटरी को एतराज नहीं तो मुझे क्यों होगा लेकिन जो रद्दी मिलिटरी तुमें बेचती है उसे तुम मिलिटर्स को देते हो आखिर मेरा दंदा है जनाब रोजी रोटी क्या करें और ये कपड़ है किसे बेचते हो मिलिटरी को या मिलिटर्स को कश्मीर में मिलिटरी और मिल्टन के अलावा मेरे जैसे लोग भी रहते न तस लाया था तीन बचे हैं आप खरीदेंगे क्या खरीदूंगा लेकिन पहले इंफॉमेशन ब्लास्ट किसने करवाया जी मिलिटर्स ने या मिलिटरी ने ये काम किसी एजेंसी या अंदर के अदमिक है मिलिटरी या मिलिटर्न का नहीं समझे माइए यतने यकीन के साथ कह सकते हूं चनाब यह है रहनावारी चौक नो मैन्स लैंड, यहाँ जैश, यहाँ अलबदर, यहाँ हिस्भुल मुजाइदी, इन तीनों में से यहाँ कोई अटैक्ट ने करेगा, यह बात है, और लशकर? यहाँ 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 में सारे इंतजामात कर रहा है आपको जो भी चाहिए आपको मिल जाएगा चाहिए जनरल साब पूछ रहे थे कि मिशन को अंजाम देने के लिए कोई तारीख दी कही है कि नहीं इंशाला इस दफ़ा दिवाली ईद से पहले ही आ जाएगी फिल्हाल आप कश्मीरियों से कह दीजे कोई एहमकाना हरकत ना करें हमें कोई गड़बर नहीं चाहिए हाग रहा था सुमलर से मिला है पहले पाके देवे आओ चलो जिस चीज को पाने की थी उमीद खो चुकी उस चीज को पाकर बहुत दिल को खुशी हुई सलाम जिन्द की हम साथ में हैं आने साथ रहें बस दुआने करते हैं आपाद रहें अपनी मुहाब पर रख से ये कहां करते हैं जिस चीज को पाने की थी में दिखा चुकी उस चीज को पाकर बहुत दिल को खुशी हुई सलाम जिन्द की सलाम जिन्द की सलाम कि स्लाम जिन्द की सलाम deficit तरी आज़ जगर इन बसित, मिल्टरी पोची घुजारो अमनु का महात निगुजा, मिल्टरी पोची घुजारो निग्टरी पोची घुजारो आज़ जिन्दीगी झाल झाल खुट उन्हार टुटा झाल खुटा तुटा टुटा झाल प्राउडा कार कर दो वां टुटा झाल वां गुटा तुल P अज्पीन अगर में फास्पोर्ट की लीडर अजीजा अंसारी ने बहुत ही बड़ा और चौका देने वाला सेक्स कैंडल एक्सपोस किया चौका देने वाली बात ये है कि इस और्गनाइज सेक्स रैकेट की पीछे जो शक्सियत है सबरीना मलेक उनके तालुकात एक नामी गिरामी पॉलिटिकल फैमिली के साथ है तो आईए जानते इन लड़कियों से कि क्या वो वज़य है क्या वो मजबूरी थी कि उन्हें ये कदाम उठाना पड़ा लूटना किसमत है हमारी जे किसे किसे जिमेदार मानती हैं सब लूटे रहें यहां पर फॉज फॉज बंदू की नौक पर लूटती है और लीडर्स आजादी की दुहाई दे कर कश्मीर का या नया पहलू वाकई चौका देने वाला है आजादी की मुहीम लड़ने वाली पॉलिटिकल पार्टी कि आप जिस्म फरोशी और औरतों की दलाली पर उतराई है आजी साब आपके होते ही यह क्या हो रहा है वादियों में यह सेक्स स्केंडल जैसे खबरें कश्मीर की मुहीम को बदनाम कर रही है मत भूलिए आपको यह फंड्स कश्मीर की आजादी और जिहाद के लिए दिये जाते हैं देखे जनब इसमें हमारा कोई इंवाल्मेंट नहीं है लेकिन कंट्रोल तो कर सकते हैं ना एलेक्शन तक कोई हंगामानी चाहिए अनलेस ओथराईज ब्यास भदा आफिस जैसी बचसात को लाल चौक में गोली मार देनी चाहिए अजीजा अजीजा तुम अपने दाइरे में राना सीखो परमे सेखो इसकी इफाज़त का इंसाम करें कौन गुल जहांगी था पीछे मुड़ कर मत देखो दो आदमी तुम्हारा पीछा कर देखो कहां है मुझे तो कोई नजब नहीं आ रहे हैं लेकिन मुझे आ रहे हैं तुम भी और वो भी चलती रहो मुझे पाई तरफ कसाई की दुकाने उसमें चली जाए पीछे वाले दर्वाजे से भार आजब वही रोको अभार आज़ो सीधा धल गेट की तरफ चलो कैफे मुराद आज़ो आज़ो क्या क्या किरूए कौन थे वो लोग जो हमारा पिछा कर रहे थे परवेज के अदमी थे ना मुमकिन यकीन नहीं आता तो वो लोग वहाँ पड़े हैं जब होच आजाएगा तो पूछ ले ना किसके लिए काम करते हो पहले तो बेरोजगार था लेकिन आजकर लोकरी मिल गई तुम्हारे हिफाज़त की पहले पूलीस से बचाया आज परवेज के आदमियों से क्या चाहते हो तुम लास्ट के दिन हाजी बाबा कहां जा रहे थे यकीन मानो हमारा मक्से देखी है चामे मस्ज़ित से दर्गा और उसके बाद नहीं बता कौन था उनके साथ शबीर अली, परवेज और बहुत सारे लीडर्स और कुछ तुम्हारी आखों में इतना गुसा क्यों ये हर कश्मीरी को विरासत में मिलता है और एक बात तुम बहुत खुबसूरत हो बिल्कुल कश्मीर की तरह खुबसूरत सिर्फ चहरा है अंदर छाक के देखोगे तो चल जाओगे बहतर ये है कि हम दोनों से दूर रही खुदा आफस कश्मीर बिल्कुल नहीं बदला आज भी जननत है देखे रोफ साब आब आद को समझी की कोशिश नहीं कर रहे है सब कुछ प्लान के मताबिक चल रहा है सिवाए आपके समर साब देखिए जब हमारी ये डील फिक्स हो चुकी है कि मशीनरी आप देंगे और उसको एक्जिक्यूट हम करेंगे तो फिर यह extra expenses क्यों देखिए आपके जो internal problems है प्लीज आप खुद solve कीजिए हम पर क्यों लाग रहे हैं हम 30 करोड रुपे लश्कर पर हर साल खर्च करते हैं अब बताईए आप से क्यों मांगा हमने देखिए सबी ministry police, forces, agencies सब के सब इसमें involved है सब की जेवे भरनी पड़ती है तो इस mission के बाद फाइदा भी तो सब को होने वाला है अब आपकी सरकार और ministry का और intelligence का budget कितना बढ़ जाएगा आपको अंदाज आए कुछ बैठिए आप, मैं समझाता हूँ आपको और यहाँ देखिए यह देखिए मिलिटर इंटेलिजेंस सो करोड इंटेलिजेंस बिरो सो करोड जे एंड के सेपरेट हा तीन सो करोड मतलब पान सो करोड रुपया आपकी सरकार हर साल कश्मीर के उपर खर्चा कर रही है और यह पिछले अठारा सालों से चल रहा है अच्छा बताओ इनको कितना हुआ टोटल 9,000 क्रोड 9,000 करोड रुपय और आपकी एजेंसी का बजट यह मैं सिर्फ कश्मीर के बजट की बात कर रहा हूं और हम लोग जो भी बात कर रहे हैं वो पूरे हिंदुस्तान की बात है अब आप लोग अन्दाजा लगा लेजिये कि आने वाले 20 सालों में आप लोगों को कितना फाइदा होगा अजीजा परवेश हमारी जासूसी क्यू कर रहा है जासूसी नहीं तुमारी हिपाज़त कर रहा था हम अपने हिपाज़त खुद कर सकते हैं बाबा का हुक्म था कौन था वो अजीजा किससे मिलकर आ रही हो जहांगीर पुलिस से बचाया था उसने में कि अगे बाजी अगा बारे ठीक जो और हिंदुस्तान से कब लोटी है आप दो दिन पहले तिल ली जैपूर, जोदपूर तक जाके आई, सब जेलों में देखा, कहीं कोई रेकॉर्ड नहीं दस हजार से ज्यादा लापता है, और किसी का कोई रेकॉर्ड नहीं मैं जब भी वापस आती हूँ, तो ये सब एक नई उमीद के साथ, मुझमें अपनों को ढूंते हैं और मैं, मायूसी और निराशा के अलावा उन्हें कुछ नहीं देता हैं इंशाल्ला सब ठीक हो जाएगा, इंशाल्ला सलाम, सलाम, वालेकुम, सलाम आते भाई, अनास को आ गया है, इंशाल्ला शाम तक सीमेन भी पहुँन जाएगा रजाका ये मकान कब पक्य होंगे? आते भाई, तकरीबन दो महिन तो लगेंगे अच्छा, मतलब गोलियों और गालियों से जी नहीं भरा आपका, जो अब इन्हें सर्दी से मारने का एराता है जल्दी से त्यार करो, जी ओई सल्मान, जी वो रेडियो त्यार हुआ कि नहीं? रेडियो तैयार है आते भाई, सब लोग आपका इंतजार कर रहे है सलाम आलेकूम अच्छा, ठीक चूँ इस्कूल नहीं गए आज चुटी, अच्छा क्या लए, बारे? ठीक चूँ ना? बारे, बारे वो सकीना की सगाई की तैयारी कहां पहुंची? बेटा, सारी तैयारियां तूने ही तो की है बस एहमाद के आने का इंतजार है आते हुबाई, टेम्पो तैयार है माउजो, कात कर सलाम वालेकूम बेटा तु छीक है ना, सकीना की शादी यहां की आलत, वहां से ही बत्तर है कोई नहीं अपना तू वापस आजा बेटा वो लोग यहां आने को तरस रहे हैं और हम अपने घर जाने को पाजी इसकी तो रिपोर्ट करनी चाहिए अरे नहीं यार, यह लोग आतंकवादी नहीं आम आदमी हैं, जो जोश में पाकिस्तान चले गए थे और अब वापस आना चाहते हैं तीन हफते हैं, मैं भी अपने घर निकल जाओंगा जान शुटेगी इस पागलपन से पाजी आप पे भी पागलपन के दोरे पढ़ते हैं क्या हाँ, जब तनख्वा साथ हजार उपए हो तो और क्या होगा सला, खाना भी खुद पकाओ, परदी भी अपने पैसों से पहनो और उपर से इन मादर्चोद आतंकवादियों का मुकावला भी करो कहने को यह जन्नत है, जन्नत जन्नत, जन्नत और जहन्नम के बीच का फासला सिर्फ एक को ले मुक्ष को जन्नत अर्ब तूख कर अग्यों तूए विम्हें के लिए से हाग ही। आजिए बाधा राचीज दे अटो खागे हैं आज यह जो अजिए प्रावर्वे गार्वार्वान्ट आज़ुट्ट्ट्ट्री जो पूलत आजयो अटो अटेए आड़िये आए पर वेगार्वान्ट्रेश्ट्ट्र! जनाब केसर बाजशा तक पहुच गया है अम मी कल दिली से आरही है औहों जाएगा सामान रवाना कर दो अच्चो को तालीम के लिए भेज रहा हूं और शारी से काम लेना केसर पहुच दो ही तुम्हें तुम्हारा इस्सा मिल जाएगा तुम्हारा इस्सा मिल जाएग जाएगा इसमें पांच और जोड़ दो और उन्हें आखिर में भेशा आमी को भी अपना टागेट पुरा करना होता है कब तक यह स्ट्रगल चलती रहेगी अपने ही मुल्क में इज़ट से जीने के लिए और हमें कितना लड़ना पड़ेगा कभी-कभी लगता है आजादी का ख्वाब सिर्फ ख्वाब भी रह जाएगा अजीजा पदा है बचपन में अम्मी कहा करती थी कि जो अल्ला ताला को सबसे ज़्यादा प्यारे होते हैं वो उनका इम्तेहान बाकियों से ज़्यादा लेता है आतिफ ये गुल जांगीर कौन है क्यों पदा नहीं क्यों इलेक्शन जाते ही नएने चेहरे दिखने लगते हैं वैसे इस बार एक पुराना चेहरा भी दिखाई देगा तुम जानते हो इसका नतीज़ा क्या हो सकता है बंदूग तो उठा कर देख ली अब बैलिट भी आजमा कर देख लेते हैं मकसद वही है आजादी कुछ हो गया तो फिर दूसरी जन्नत में मुलाकात होगी है दिल को तेरी आर्जू बर्म तुझे ना पास कूँ मैं हूँ लब को दुवा दोनों जुड़के जुगा आदना माशका देबर मद नौरे तु ही तो हर पलबना है लम्हों किन जंजीरों में तु ही तो है दिन दिखा है धुझली योजली तसरीरों वाच्वस लब्स दुवा मीलत दश्वाई जुदा मद नौरे माशका देबर मद नौरे हाई विक्रम यह उन्हों नौरे कॉपरत है अंग अग्री तो ही दो हुझत काष्मीर दॉपर्फनी विक्रम यह को प्रॉंध दॉपो सिर्य की दुब्स दूंग हमाइन मेर्ण युसफ खालो युसफ खालो युसफ खालो युसफ कंना बड़ा करो कितनी वार कहा है कि यहां आने से कुछ हासिल नहीं होगा परविना जी गवर्मेंट तो आपको मौवज़े दे रही है पांच लाग रुपए कम नहीं होते पैसे लो और जान छोड़ो हमें पैसे नहीं हमारे खाविन चाहिए हिंदुस्तार की कौन सी जेव ने बंद कर रखा है अपने सभी जेलों में तो हो आई हैं आप वहां नहीं मिले तो मैं क्या कर सकता हूं चले गयोंगे सरहत पाग उन्हें फोज उठाकर ले गई थी खांच साब वो आपके हवालत में सब्सक्राइब करांगे से अपकी सरकार ने उन्हें बाग यह से जीएंगे हमें अपनी इसलामी ही रिवास के तहर एक प incarमा के हकं यह याँ से होताव यहां से खंसोब हम से कम ये तो बताएं कि उन्हें तबन्लेंगे और पर दोचेरिक. खंसोब यह जैकेट तुने किसको बेचा अब बहुत लोग खरीदने आते हैं कैसे बताओं किसको बेचा औरिण स्थरी का इताओं किसको लोगिते हो पन् सकेफात काचे इताओं कर बॉम तूर ने लगाया था मैंने कुछ नहीं किया तुझे मारने के बाद मैं भी बोलूगा मुझे कुछ नहीं पता है मुझे बस इतना पता है कि अर्जेंडी वाली गाड़ी कोड़ाना था फर फेजभाई का ओर्डर था वालेकम सलाम अनबर के कार्दिल का पता चाहिए तो शाम को पाच बजे अमीना मंजिल पहुचाना कौन बोल रहा है था आफिस कौन हलो आपका काम हुए मुझे अको को अटने काम है max तुझे ही धूर्द रहा है, इस मुना काद के लिए बहुत बहुत शुक्री हूँ मादर शुर। यहाँ पे पुलीस कम है या फिर। तु ही पुलीस है। सामने क्यों नहीं आता। प्लास्ट को ओडर तुने दिया था। जयाता दिमाग मत चला ने तो पूरी बिल्डे को प्लास्ट कर दुआ। चल बता अभी। आज ही पे फ्लास्ट ने परवाया। अब बता किसको मादने की तहियारी चाहिए। आतेव भाई। आप सही कदम उठारे। मेरा वोट आपके ही हक में पड़ेगा। आतेव भाई। आप सही कदम उठारे। शुक्रिया। आज हमारी आइडेंटिटी सिर्फ एक आइकार्ट बनकर रह गई है। कहने को तो हम जन्नत में रहते हैं। लेकिन सच बात यह है कि 18 सालों से हमें खूपसूरत जेल में रह रहे हैं। अरे ना भोलने की आजादी, ना सोचने की, ना अपने ढंक से जीने की आजादी। हमारे बच्चे बाहर काम नहीं कर सकते क्योंकि उन्हें मिलिटिंट का जाता है। और यहाँ पर वो काम कर नहीं सकते क्योंकि यहाँ पर इंडस्ट्री नहीं है। यहाँ पर इंडस्ट्री तब तक नहीं होगी जब तक यह मौका परस लीडर हैं। जो नहीं चाहते कि आवाम तरक्की करे। जो कि तरक्की पसंद आवाम सवाल पूछती है। और हमें अपने घरों से निकलने से पहले पचास बार सोचना पड़ता है हमें वही कश्मीर वापस लना है जहां अमारे बच्चे बंदूकों और गोलियों के साथ नहीं, हिलोलों के साथ बढ़े हो वही कश्मीर जहां हमारे बच्चे माबाप के साथ बढ़े हो ना कि यतीम खानों में मैं आपसे जन्नत का बादा नहीं करता लेकिन इस जहन्नम से निजात बाने की पूरी इमानदार कोशिश जरूर करूँगा आने वाले इलेक्शन में गुल्मोहर को वोट दीजिए आपार्ण दो अबार्ण है गुल्मोहर का परचा उड़ा दो हमारी मिशिन के लिए ऐसे लोग खत्रा बन सकते हैं और परवेश पे इंटेलिजेंस की नजर है उसको अंडरग्रांड होने के लिए बोल दिया है और बीच बीच में वो भाजी को मिल दे रही है उन्हें आजादी के ख्वाप दिखा दे रही है आप भी फिकर रहे हैं हर काम प्लैन के मुताबिक चल रहा है समान मैफूस है और ट्रेनिंग का काम जोरों पर चल रहा है इंशाल्ला जो 89 में नहीं हुआ इस बार होगा आतिफ हुसेन ने आज एक पॉलिटिकल रैली में काफी भड़काऊ भाशन दिये और जनता की समवेदनाओं को उत्तेजित किया बेकाबू भीड को कंट्रोल करने के लिए पुलिस को फाइरिंग भी करनी पड़ी जिसमें काफी लोग जखमी हुए जम्मू और कश्मीर की पुलिस ने दफा 153-1 के तहट आतिफ हुसेन को नॉन बेलिबल चार्जस पे एरेस्ट कर लिया है देखे कश्मीर में बहुत खुन खराबा हो चुका है और हम नहीं चाहते कि हमारी बज़े से और कुछ हो इस दिस अ प्यॉर पॉलिटिकल किमिक या कुछ और यह तो वक्त ही पताएगा कैमरमन खुर्शीद के साथ रुवराइना जी न्यूज श्री नगर यहां बुलाने की वज़ा बाबा के बारे में कुछ पता चला था हमें कुछ नहीं सुनना उनके हमलावार का नाम भी नहीं परवेश परवेश को बाबा ने अपने बेटे की तरह पाला है इस इंपॉसिल मगदूम साथ की मस्जिद में खड़ा कभी जूट नहीं बुलोगा बाबा से खास मौपत की वज़ा मौपत बाबा से में कश्मीर से खुदाफिस जनाब आपका महमान आ चुका है बोले इसके साथ क्या सुलुक करना है ठीक वैसा जैसा एक मुझरिम के साथ होना चाहिए बोलोजीजा क्या क्याना चाहिए यो बोलो अजीजा क्या क्याना चाहती हो बाबा आपसे अकेले में बात करनी है यहाँ कोई गैर नहीं है बोलो आपकी जान को खत्रा है उसमें कुनसी नहीं बात है खत्रा गैरों से नहीं इस पार अपनों से है जो भी कहना है साफ साफ को बाबा परवेज परवेज ने आप पे हमला करवाया था अजीजा तुम जानती हो तुम किस पर इल्जाम लगा रही हो जी परवेज ने प्लास्ट के ओडूस दिये थे तुम हद से बाहर जा रही हो अजीजा उसलील आतिफ की बातों में आ गई हो तुम आतिफ ने हमसे कुछ नहीं कहा था तो किसने बताया तुम यह सब वही जिसने हमारी जान बचाए थी तुम्हें उससे मिलने से मना किया था ना चूं मिल रही हो बरबार उससे तुम पीकेफ के असूलों को भूल गई हो बड़ी बी से माफी मांगबो वो हम नहीं कर सकते बापा आपकी आँखों पे परदा बड़ा है इतना परदा नहीं पड़ा जीसा कि तुम्हारी हरकतों को बच्पना समझ कर माफ कर दूँ तुम्हारे लिए बेहतर ही होगा कि तुम भी आतिफ के तरह अपना एक अलक रास्ता अख्तियार कर लो इसकी जबान इसकी मौत की वज़ाना बन जाए मैं कुछ भी नहीं ना देस मेरा ना मुट्टी मेरी मैं हूँ बंजारा मेरी ही जमी पे मैं कौन हूँ मैं कौन हूँ क्यों अपने जहां है मैं हूँ अजनदी मैं कौन हूँ उसलाम के नाम पर पंड़तों के नाम पर कश्मीरियत के नाम पर आवादी के नाम पर सबी शामन हैं आवादी के नाम पर आवादी के नाम पर यही नारा था ना तेरा बहुत लोगों का खून बहाया है न तूने बहाया है खान परमासूमों का नहीं तुझ जैसे हरामजादों का नहीं इसलिए हाजी ने तेरे को अपने पार्टी से निकाला था लशकर के साथ काम नहीं कर सकता लशकर हमारी मुहिम का एक अहम हिसा है मैं बंदूग छोड़ना चाहता हूँ यह फिदाई से मुझे नफरत है वो वो इसलाम के खिलाफ है और तुम हमारे आवादी की जंग में अपनी जान देना बहुत बहुत फक्र की बात होती है आजादी के खाब बेचते हैं आप लोग कश्मीर को एक कंपनी बना कर रख दिया है एहसान फरामोश जिनने ताओ के लिए तू काम कर रहा था उनके खिलाफ डारे लगा रहा है आजादी दिलवाएगा शेरे कश्मीर बनेगा हाजी से भी बड़ा आद्मी बनेगा सालेग, कतार इलेक्शन क्यों लगना चाहता है दिल्ली के हाथों कितने में बिका है तू तू कितने में बिका है खान वर्दी हिंदुस्तान की पहनते हो और बात पाकिस्तान की करते हो कश्मीरियत को लाल चाग पर बेचते है वो तूम लगना आति भुताई आति भुताई आति भुताई के लिए हजारों लाकों लोग सडकों पर उतराए हैं और उनके साथ हो रहे जुल्म के खिलाथ आवाज उठाने के लिए मौलवी अबास अंसारी की बेटी और फातिमा स्कॉट की लीडर अजीजा खुद अवाम के साथ जुड़ गई है हमारे साथ बात करेंगी खुद अजीजा आतिफ हुसेन कश्मीर और कश्मीरियों की आजादी के लिए लड़ रहा है वो भी बिना किसी हत्यार के उसे जिस कुना के लिए गिरफतार किया गया है वो बिल्कुल सच नहीं है मैं हर कश्मीरी से गुजारिश करती हूँ कि आतिफ हुसेन की रिहाई के लिए अपनी आवाज बुलंद करें तैंक्यू तैंक्यू सो मच अजीजा कैमरमन खुर्शीद के साथ धुरुव रहना बिल्कुल अपने बाप की तरह है जिद्धी कि इसके पास अपने गिर्व रवाएंगा जिद्धी क्या हाल बना दिया है नहाराम साथोरे तुमारा इसी की तो तंखा बाते है समल के वैसे मेरा हाल कश्मीर से तो बहतर ही है ऐसे वक्त पे भी मजाग कर लेते हो फिक्र मत करो इस भार मैं ही नहीं सारा कश्मीर तुमारे साथ है मीडिया भी तुमारी रहाई के लिए जोर दे रही है यह देखो कल से सिगनिचर कैमपेंट भी शुरू किया है अजीजा तुम जानती हो यूँ खुलिया मेरा साथ देने का नतीजा क्या होगा आजी तुम्हें पीकेफ से निकाल देगा वो नापत नहीं आएगी मैं पीकेफ छोड़ चुके हो अजीजा मुझे यहां डालने वाला उसी का बाप है राउफ देखो मुझे तुम्हारी फिकर हो रही है तुम्हें हिफाज़त की जरूरत है कुछ दिनों के लिए तुम दर्द पुरा चले जाओ रजाकर और सलमान सारा इंतजाम करतेंगे किया मैं तुम्हारे लिए कुछ कर सकती हूँ तुम्हारे लिए को जानने के लिए हमें सबसे पहले पर्वेज को गिरिफ्तार करना पड़ेगा मेरे हिसाब से प्लास्ट पर्वेज ने करवाया था I have a feeling, it has something to do with operation 89 Are you sure victim? Positive sir, this is part of a big conspiracy इस्तार आव मंदर आए सलाम वालेकूम जनाब आव वालेकूम जनाब वालेकूम अस्सलाम आईए जनाब मुझे कहा होता तो मैं खुदी चलाए था अ इंदुस्तानी पुलीस अफसरों के साथ जानते भी हो कश्मीर में क्या हो रहे तुम्हारे खिलाफ आरेस्ट वारेन निकला हुआ है जब तक महौल सुलज नहीं जाता तुम यहीं रहो इत्म इनान से रहो हमारे साथ अब हमें कश्मीरियों के तेरे महमान नवाजी तो आती नहीं जितनी हो सकती है उतनी खातिरदारी तर जरूर करेंगे जावेद कब आप खिलाब यह लो शुक्रिया कोई बात ने रूसियों से जंग लड़ने से हमारे जिहाद को दो मस्बूत दोस मिले हैं एक तो अमरीकी डालर और दूसरा यह एके 47 जनाब जानते हो इसे एके 47 क्यों कहते हैं जनाब मैं तो सिर्फ चला ना जानता हूँ एके यानि आजाद कश्मीर सन 47 से अब इसे चाहे पानी में डुबो या बर्फ में डालो कभी धोखानी देती तुम कश्मीरियों के तरे बाबा पर 17 ब्लास्ट हो चुके हैं अठारवा कब होगा यह कोई नहीं जनता उनकी जान को खत्रा है और यह बाबा कभी नहीं मानेगे चाचा हम बाबा के हमलावारों का परदा फाश करना चाहते हैं ब्लास्ट के दिन क्या हुआ था हाजी बाबा परवेज़ों शक्वीर भाई मज़िस से निकले हार चुनमे की तरह हाजी बाबा ने दरगाह पर गाड़ी दोंदे एक फकीर को हारा कपड़ा दिया और पता ने क्यों कहा के शक्वीर भाई की गाड़ी पर बान दो पता की अरे यंडी वाली गाड़ी को दा आगाए मिया खुदा पर दस्तुड़ तुम जितना उसे जेल में रखोगी, मीडिया और आवाम उसे उतना हीरो बनाएगा, लोग मुझ पर भी शक कर सकते हैं, उसका जेल से निकलना है बेतर, जेल के बाहर निकल कर वो हमारा कुछ नहीं बिगाड सकता लेकिन, जेल के अंदर रहकर, वो हमें बहुत नुकसान उसे ने तो अंदर करवाया था, परवेश की कातिल का कुछ पता चला, इनफॉर्मर्स लगे हुए है, पहली ख़बर आपी भुआईगी, अतिफ हुसे इस दिन ओल पार्टी मीटिंग में क्या हुआ था? उस दिन शबीर और हाजी के बीच में कुछ जगड़ा हो गया था शबीर एलेक्शन लड़ना चाहता था और हाजी ने उस पर इल्जाम लगाया कि वो दिल्ली के हाथों बिख चुका है ब्लास्ट के दिन वो सब कहां जा रहे थे बस इसी मसले का हल ढूणने के लिए पीर के घर जा रहे थे लेकिन पीर बाबा को सियासत छोड़े अर्शा हो गया वो क्यू दखलान राजी करेंगे ये कश्मीर है जनाब यहां सियासत कभी कोई नहीं छोड़ता अरे कभी तो यह हाल-चाल पूछने आया करो पूरे कश्मीर में आप एक ही हो, जिसे मैं भरोसा कर सकता हूँ जिसे दोस्त कह सकता हूँ मजाक कर रहा था तुम कश्मीर का दर्स समझते हो भाई हो हमारे बोलो क्या बात है? ब्लास्ट के दिन हाजी और शबीरली आपसे मिलने आया थे किस सिल्सिले में? उर्यत कापसी मसला था, सला करने आ रहे थे मसला इतना गहरा था के हाजी ने शबीरली को मार दिया ब्लास्ट तो हाजी नहीं करवाया था ना? मुझे यकिन नहीं हो था दोनों एकी पार्टी के थे तो जगड़ा किस बात का? एकी पार्टी में होने से सोच एक जैसी नहीं हो जाती आने वाले इलेक्शन को लेकर दोनों की इरादे मुक्तलिफ थे हाजी इलेक्शन बॉयकट करना चाता था शब्बीर ने इलेक्शन में उतरने का फैसला किया जाहिर है जो इलेक्शन लड़ेगा उसने हिंदुस्तान से समझोधा किया होगा इसका मतलब ये है कि शब्बीर अली दिल्ली के हाथों पिका था ये कश्मीर जो है ना कश्मीर ये बहुत बड़ी कंपनी है जहां लोग रोज करोडो रूपया फेकते है ताकि ये जलता रहे शायद शब्बीर बीसे का शिकार हुआ था क्या मालूम और आतिफ मरेगा पढ़ेख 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 आप अरेस्थ हाजी सर्थ नौट पॉसिबल विक्रम ठाए टो अंडर्स्टेइंड अगर हम हाजी को अरेस्ट करते हैं तो फिर से वही होगा जो 89 में हुआ था लाकों के जुलूस और फिर से आसादी का जुनून कश्मीर विल बर्न अगें विक्रम अटों अडर्साइड को कोई अरेस्ट करता लिए अरेस्ट होते है तो मासू कश्मीरी अटों वोक लाइट सर्व आप अरेस्ट आजी विक्रम अब हाजी नहीं राऊफ चाहिए वोई इसाई का एजेंट है बर्साइ और हाजी के बीच का लिंक ते वोस्ट बिग दील अरेस्ट है आप दो इट डिप्लोमाटिक इम्यूरिटी दो यूंदर्साइड वो इसाईड बिप्लोमाटिक कल अरेस्ट आपे। दो त्ष्व र ⋈ यह रहीम चाचा को दे देना उनकी बेटी की शादी के लिए और कहना कि बच्छा ने दिये हैं एक वफादार सिपाही के लिए लोलाब में खत्रा है जानते हैं, खुदा हाफिज आर आर को गुमराह करते रहो, उन्हें हम तक नहीं पहुंचना चाहिए वादी में अमन का होना हमारी मिशन के लिए खत्रा है ठीक है भाई जान वाई रुच्छाव कि अच्छाव कि अच्छाव कि अच्छाव को दो है का एसास नहीं कि अगर ये बात जनता को पता लग गई तो सरकार भी गिर सकती है सरकार इस ओप्रेशन से लोगों के बीच जो देहशत पैदा होगी उसका सीधा सीधा फाइदा आपको होगा नो पेन नो गेन लोगों के बीच जितना डर पैदा होगा आपके मिनिस्ट्री का बजट उतना ही भड़ेगा और ये बात मुझे आपको बतानी नी चाहिए कि ऐसी डीलिंग में सबसे मीठे आम आपको ही मिलने वाले हैं सबसे बड़ा कट रहेगा आपका तो जितना निचोड सकते हो निचोड लो कर गज़ा कर दितना निचोड दो जितना है हमने एलेक्शन बाइकॉट करने का फैसला कर लिया और कीमत जन्नत की क्या की मतलगा होगे जितना दोगे कम पड़ेगा आप बेफिकर रहे हैं इस सोदे से आपको कोई नुकसान नहीं होगा अच्छा वो पैसा ट्रस्ट में जमा करा दूँ और यह आतिफ को खामखा जेल में रखकर हीरो बनाने की ज़रूरत नहीं है बाहर निकालो उस खुदाफिस एक बार फिर हिंदुस्तान ने एलेक्शन का बिगुल बजाया है दुनिया को दिखाने के लिए 1947 से हम सब पर तर इंदुस्तान लेकिन एलेक्शन से क्या हो भी यूमन राइस वॉइलेशन तो यहां सालों साल पढ़ता है जा रहा है हम यह 신दुस्तानी पौच की बद़्धाती और नहीं सहेंगे तो लोग या ऐलेक्शन लड़ रहे हैं यह दिल्ली के हाथों बिख चुके हैं क्योंकि यह नहीं चाहते कि कश्मीर आजाद हूँ लिकिन मैं खाजी सेयद शाह और आप जैसे हर सच्चा कश्मीरी उनके मनसुबों को कामयाब नहीं होने देंगे और आज मैं इस नीली किताब को भाड़ कर एलक्षन के बाइकवाट का ऐलान करता हूँ नहीं चाहिए पासपोर्ट नहीं देंगे वोर्ट नहीं चाहिए पासपोर्ट नहीं देना कोई वोर्ट नहीं चाहिए पासपोर्ट नहीं देना कोई वोट तो बताये हूजी तया हूजेसर किया लगता था कोई दो इस बर आवाम आपका साथ्ट देगी या आतिफ हुसेन का अच्छा सोचिये और दुआ मांगे कि हम कश्मीरियों को फिर से वो करने की नौबत नाए जो हमने पिछली दफा किया था कश्मीर के बारे में कुछ अच्छा सोचिये मिस्टर राइना कश्मीर आजाद होना चाहता है ये बात तैय है लेकिन कि हाजी सेयद शा के बताए रास्ते से इस बात पर अभी दो राए है हमें इलेक्शन नहीं आजादी चाहिए आतिफ एक तरक्य पसंद लीडर है वो हमें रोटी भी धिलाएगा और आजादी भी खून बहाए बहुत सारा अल्ला का बंदा आतिफ हमारा अल्ला का बंदा आतिफ हमारा हमारे एक्जिट पोल्स के हिसाब से कश्मीरी बदलाव चाहते हैं लेकिन क्या वो बदलाव आतिफ हुसेन ही है ये सिर्फ समय बताएगा कैमेरमन कुर्शीद के साथ धुरुवराइना जी नियूस आतिफ हुसेन के साथ मीटिंग फिक्स करो काश्मीर में इलेक्शन जीतने के लिए आतिफ हुसेन के साथ एलाइंस करना होगा इनके खावंद अठ्रा साल हो गए वो मरे नहीं है शायद क्या आर्मी उठा कर लेके गई थी मेचर शर्मा वोली पूछताच के बाद छोड़ देंगे दो दिन तक कोई खबर नहीं आई और जब मैं वहाँ गई तो सब के सब, सब के सब मों कर गए कहा कि हमने किसी सायद लोन को उठाया ही नहीं था अल्ला ने कहा है, सबर रखो बहुत सबर है मुझ में सलाम वालेकूम रॉप साब आतिव के रहाई के बारे में आपसे कुछ बात करनी थी ऐसी बाते फोन पर नहीं किया करते हैं अच्छा हाजरत बला जाओ, वह ही कुछ बात करते हैं छिप, खदाफस बाई वाह, आज क्या बात है हमारी यहत कैसे आ गई आतिव जेल में है और मैं पीकेफ छोड़ चुकी हूँ इस वक्त बाबा का सपोर्ट मिलना नामुम्किन है देखिए, आप परिशाने में अच्छी नहीं लगते हैं तो बताइए आपके साथ मैं क्या कर सकता हूँ आप खामोश क्यों है कोन तुम क्या चाहते हो चब बीर अली को मांतरी का मकसद क्या था आतिफ को जेल क्यों करवाई क्या बखबखकर है तुम लोग देखिया मैं बिजनेसमेन हूँ जनाब और सिर्फ बिजनेस करता हूँ आप तही क्या है बिजनेस करता है लेकिन कश्मीर का आप तरह मुझे मुझे बख्ष दो प्लीज बोल यह क्या होने वगा इनका प्लाइन क्या है बोल 89 में जे हुआ था कुछ वैसा ही करने का प्लाइन है साफ साफ बता आजादी वो तु दुनिया जानती है मौलवी की मौत हाजी और मौलवी दोनों कश्मीर की आजादी चाहते थे पर हाजी पाकिस्तानियों की मदद से और मौलवी कश्मीरियों की मदद से दोनों के रास्ते अलग थे पर मकसद एक दोनों चाहते थे के कश्मीरी लोग एक साथ हो इकठा हो और ये तब ही हो सकता था जब कोई बड़ा हाथसा हो जैसे कि मौलवी की मौत पर अब्बू को तो आन्मी ने मारा था अजीजा तुम हाजी को बाब कितरे मानती हो पर हकीकत यह है कि हाजी सैयर शाह ही तुम्हारे अब्बा का कातिल है मार ना हो तो तुम हाजी को मार सकती हो लेकिन अगर तुमने उसे मारा तो कश्मीर में उसका नाम शहीदों में गेना जाएगा और हर दीवार पर उसकी फोटो तुम्हारे अब्बू के साथ लगाई जाएगी तुमें से ऐसा मारो अजीजा कि हर कश्मीरी के दिल से उसका नाम हमेशा हमेशा के लिए मिठ जाए जमीरों आसमा के मौलेक सुझ छोड़ सारे काम तुझ जमी में आखे तुशत देखके तेरी दुने नफरते कर रहे हैं कैसे तबाद तुम् छोड़ को फिरो नाम हमेशा हमेशा के बाएगा तुमा मौलेकि जहाएगी जहाएब जमीरों जोड़ थे जाएगाई जाएब ग्राववान बाएब पार्श देसा का जाएब जाएब और झाल तुम् टार लिएवक प्रतावभ़ अजी जञे जटासाथ अद्णावार कि मजुनeln य νखावार आजी ज्लाग निन आइ जुब सीओन आपर चूसना! तोड़ जय करताइ़! एवाइ़ जय करें अवाइ़! एवाइ़! एवाइ़! अज प्राव्याल उढकर झार प्राव्या भी अच्राव रवर वो भी जज़ भी लो अच्राव वो प्रफ krव भी अव ओड़ झुज़िजब नहीं भाई राइ ईता ते की धुश लुश गय कर gåुत आप कर दो कि बास्के कर दो का डेल सकतल रेची! लिफजयी लिफजयी लएई,, जतो के लिफजयी लिफजयी? हम अपनी मिशन का बिसमिल्ला करेंगे जम्मू कैम्प से और उसके लिए तुम मैंसे तीन बच्चे जाएंगे तुम तुम बेटा और तुम हमारी मिशन की शुरुआत करोगे अजीसा तबियत कैसी है बेटर है अजीसा मुझे जाना होगा कहा जम्मू बुराली अड्रेस करनी है पंडितों के कैम्प में आतिफ अजीजा मैं वो करने जा रहा हूँ जो कश्मीर में सालों से नहीं हुआ हाजी अपने फाइदे के लिए लोगों का इस्तमाल करना उसकी खासियत है हाजी भी मरेगा परवेज और शबीर एडी की तरह शबीर भाई का नाम इन कटरपंतियों के साथ मतलो वो कश्मीर की मोहिम का एक सच्चा सिपाई था गलत तुम खामकाओ से हीरो बना रहे हो पॉलिटिक्स में कोई फरिष्टा नहीं होता सब के सब विकाओ होते शबीर भाई विकाओ नहीं थे वो कश्मीर में अमन और तरक्की लाने के इरादे से ही इलेक्शन लड़ना चाते थे तुमने मुझे जूट बुला पीर क्या क्या रहे हो तुम शबीर अली दिल्ली का प्यादा नहीं था वो एक अच्छा कश्मीरी था और ये तुम चानते थे फिर भी तुमने मुझे गुमराख किया देखो एकरम जितना मैं जानता था मैंने तुम्हें बता दिया मैंने तुम्हें अपना दोस्स समझा कश्मीर का वफाधर समझा लेकिन तुम भी बिग गयों बाक्यों की तरह क्या चाहते हो तुम लोग शबीर अली को क्यों मारा तुमने यह ओपरेशन 89 क्या है मेरा कोई ओपरेशन 89 से तालूख नहीं है है बिल्कुल है तुमारा भी और हाजी का भी शाहिद इसलिए शबीर अली मारा गया क्या चाहते हो तुम लोग अजादी हाँ मेरा ओपरेशन 89 से तालूख है प्लास्ट कर रहे हैं हम जम्मू तो बिस घंटे के अंदर रोक पागे तुम जम्मू में प्लास्ट का नेधीर जाते हो जम्मू एक और कश्मीर बन जाएगा वही तो चाहते हैं हम वही तो चाहते हैं हिंदुस्तान के हर कोने में एक कश्मीर पैदा हो ताकि तुम लोग भी हमारा दर्द सह सको और समझ सको पिछले अटरा साल से हम पर क्या भीत रही है तुम पागल होगे पीर बिलकुल पागल होगे इसका अंजान तुम जानते हो है उससे बद्दर तो नहीं होगा पीर ये मत भूलो के जिने तुम मारने जा रहे हो वो भी कश्मीरी है और ये मत भूलो के उनके लिए तुम लोगों ने पाकिस्तान से जंग लड़ी थी 1947 में मैं बलास रोकने जा रहा हूँ पीर हो सके तो तुम भी रोक लो देबस हो मेरे हाट में कुछ भी नहीं है देखिये आतिव भाई इतिहास गवा है कश्मीर में इलेक्शन वही जीता है जिसे दिल्ली पसंद करती है और यास से नहीं 1947 से हो रहा है इस बार आपका इतिहास बदलेगा कश्मीर में इलेक्शन वही जीतेगा जिसे आवाम पसंद करती है ये सियासत है सरकार आप अकेले कितना लणेंगे देखिए आपको एक ऐसे साथी की जरूरत है जो आपकी छोटी सी इरिजिनल प्राब्लम को एक नेशनल प्रेटफॉर्म दिलब सके छोड़िये आप अच्छी तरह जानते हैं तो कश्मीर से दूर रहे है अब वाहों के बेसिस पर हम इतना बड़ा फैसला नहीं ले सकते और वैसे भी इलेक्शन सिर पर है अगर हमने ये रैली कॉल अप की तो कश्मीरियों को एक मुद्दा और मिल जाएगा वो इस मुद्दे को freedom of speech और human rights का issue बना कर UN तक ले जाएंगे बच सर आप don't get carried away मैं consult authority से बात कर लूँगा देश हम समाल लेंगे आप border समाल लिए चार चिनार चार चिनार गुल चाहंदी तुम्हारी जान को खत्रा है मैं जानता हूँ लेकिन mission उससे भी खतर ना थे कश्मीर छोड़ के चले जाए जी उसी कॉड़न About operation 89 now Not possible Jumbo is under threat और हमें उसे रुपना होगा तुम जी उसी से काओ मुझे advice नहीं सपोर्ट की जरूरत है We need to act fast, Major Sir और तुम्हारा शक सही था हाजी is funded by ISI इसमें सारी details है तुम्हारी दोस्ट को दे देना Not required उसने PKF छोड़ दिया उसका हाजी से कोई लेना देना रहा सत्रह साल से ये पैसा हाजी मौलवी के ट्रस्ट में डिपोजिट करता है शायद ये बात अजीजा नहीं जानती क्या? कपूर उस्राइट मेजर कश्मीर इस दे मोस्ट डेंजरूस प्लेस इंद वोल्ट यहां कुछ भी हो सकता है क्यार वहां कर दो एक बार फिर पंडिस टागेट है और फिर तुम सोच सकती हो के कश्मीरियों पर क्या बीतिगी पर होने क्या वाला है अतिफ की रैली में ब्लास्ट होने वाला है क्या अतिफ से कहो के रैली रोप देखे पर डू ऐसा ऐसे फोन लगा वादिफ एरूती सारिया लाइना व्यस्थ ही थोडी तेर पाज जदन परू इस रूट की सभी लाइने व्यस्थ है रिप्या थोडी तेर पाज दोबारा कोशिश रिए तोड़ी तेर पाज दोबारा कोशिश रिए Today we in Jammu about to experience a historical event being made. Once a militant, now a political ambassador for peace, Atif Hussain is here to address the Hindu camps of the Pandit community. The Pandits who were once driven away 18 years back for their struggle for freedom by the separatists. So why is it that one such leader is trying to bring the Hindu community back? Is it a pure political gimmick or is it a genuine reach out? अनिएट की संङचति आयात आच उटाएव जाएव जाएव जिए पारी मेरे गज़नाती जिताबर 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 आतिफ यह राली कैंसल करतो यहां बहुत बड़ा ब्लास्ट होने वाला है हजारों लोगों की जाने चली जाएंगे जरा मुड़कर देखे कितने लोग मौजूद है आज की ये तारीक कश्मीर के लिए बहुत जरूरी है और आप चाहते हैं कि मैं इस सब को छोड़ दू ये कारवाँ अब रुखने वाला नहीं है ये स्टेज पॉइंट है और ये इसकी चार एंट्री एक, दो, तीन, चार भाशन शुरू होने के कुछ दिर बाद हम गेट नमबर तीन से दाखिल होंगे जहां से जावद भाई सब समाल लेंगे मिशन कम्प्रेट होते ही तुम मीडिया से मिलोगे और तुम कैप्टन से आप्रेशन की काम्याभी हमारे इस मिशन के काबिले एक्तिमाल है कोई गड़ बर नहीं होनी चाहिए ये बच्चा का हुक्म है आज में मैं आज आप लोगों के बीच कोई सियासी तकरीर पेश करने नहीं आया बल्कि अपने दिल की मुराद बताने आया हूँ वो मुराद जो हर सच्चे कश्मीरी के दिल की आवाज है विंडो पे कोई है वो किस है आप लोग वापस आजाए वापस आजाओ जो बीच गया उसे हम भुला नहीं सकते मगर यकीन मानिये दर्ग हम सबने बराबर का साहा है बस फर्क इतना है कि आपने मिलिटिंट की गोली खाई और हमने मिल्टरी की आप यहां अपने आली शान मकान छोड़कर इन रेफ्यूजी कैम्प में कैद हैं और हम वहां उस खूबसूरत जेल में सब में मिलकर अपने फाइदे के लिए कश्मीर को एक कमपनी बना दिया है और इस कारोबार में नुकसान सिर्फ आम कश्मीरी का होता है चाहे वो हिंदू हो या मुसल्मान हमारे आपसी जगडे बहुत छोड़े थे जिनको बड़ा बनाना उनका फर्द था क्योंकि हमें तोड़ने में उनको फाइदा था लेकिन इस मसले को हल करना और फिर से एक हो जाना हमारा फर्द है और हमारी सिमेदारी भी और अगर हमने ये कदम नहीं उठाया तो आठ्वा सालों से जो कश्मीर में हो रहा है वो कल जम्मो में भी होगा तो आठ्वाędाटन सब्दाब करनी सिमेदाब तो उर्ख भी हो āटिव काइदाब है लिलाया ले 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 समय है पायाला हूमादूर्सुण। रायाला हूमादूर्सुण। पायाला! कि खलम यूमादेरा ज़रा टो एकलोशारा निए बढ़ता है कि रहाल नहीं है तर रहाल उडियम लामदेरा कर दो कर दो हाजी सेयद शा, मेरे अब्बू, मौल्वी अब्बास अंसारी का कातिल है पिछली आठ्रा सालों से वो कश्मीरियत का सौधा कर दे आ रहे है तुम्हें पता भी है तुम क्या बोलरी अजीजा सबूत है मेरे पास उनके बैंक रेकॉर्ड्स जहां पे सालों से अब जो रुप्यों का ट्रांसफर होता आ रहा है आएसाई और नाचानी कितनी इंटरनाशनल एजनसीज इन्हें फंड करती हैं ताकि कश्मीर जलता रहे ताकि ये मासून कश्मीरियों को गुम्रा करते रहे कभी इसलाम के नाम पर कभी जिहाद के नाम पर कभी कश्मीरियत तो कभी जंगी अजादी के नाम से हमारे जजबातों के साथ खेलना हाजी सयच्छा का पेशा है और पासपोर्ट फारने का बहुत शौक है नाईने तीन-तिन मुलकों का पासपोर्ट रखते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान और अफगानस्तान हाजी सयच्छा ने हम कश्मीरियों के साथ वही किया जो सदियों से हिंदुस्तान और पाकिस्तान की सरकार करती आई है वो हर उस मा का गुनेगार है जिसने अपना बेटा खोया है वो हर उस बेटे का गुनेगार है जिसने अपने वालिद को खोया है और वो हर उस औरत का गुनेगार है जिसके खावन आज तक लापता है आने कश्मीर की आवाम को धोका दिया है, आपको धोका दिया है, और सजा देना सिर्फ आपका हाग है. लिए शुरख्षा बड़ो के साथ पारा गीज़ आपका दिया है, आज तक्क्वाधी पारे जाए गएा, जम्मो कश्मीर में आज आड़ी सुरक्षा के पीश, के नाम पर पंडितों के नाम पर कश्मीरत्केनाम पर आजादी के नाम पर सभी शीमिल शीमिल एक भाल मिला तरिको शुझ माई एक पल मिनुआ कभी हमसदा एक पल वही कभी खैरियत एक पल हुआ कभी हादसा मौसम कुछ मचाने कैसे मिले यहाँ दुल को जो हो जिल कहे खामोशिया मौसम कुछ मैचाने देगा सरगोशिया यूह आते करती है यूही होती सुपार वहमसदा वहमसदा अपर तुखर देखुदा एक पल मिला कभी खुश्नमा एक पल मिला कभी रुम्जदा एक पल रही कभी खैरियत एक पल हुआ कभी हादसा एक वहादसा एक पल रही कभी होती सुपार एक वहादसा दूप कभी पारिश में घम की रित भी आती है खुशियों की फारिश में अकसर लमहे कटे हैं चाहत या रंजिश में अर्दम कर्यां खिरती है बातों की बंदिश में एक बल कभी सुकून है एक बल कभी है बेतली एक बल कभी जुनून है एक बल कभी है बेबसी यही अजल से होता रहा है यूही जिया हर एक रुशा रहमद सर्दा रहमद सर्दा ने खिरती है रहमद सर्दा रहमद सर्दा कर दो कर दो